हेलो गाइस, आपका स्वागत है फिर से हमारे एक और नए वीडियो में। सो गाइस, जो आज हमारे इस वीडियो का टॉपिक है वो क्या होने वाला है, तो गाइस आज हमारे इस वीडियो का जो टॉपिक है वो होने वाला है कि कैसे हम लोग अपने फ़ोन में आसानी से कि गाइस कैसे हम लोग अपने फ़ोन में आसानी से जो guys caller I D and spam call protection होता है उसको हम कैसे इजीली ऑन कर सकते हैं, वही चीज़ मैं आज आपको इस प्रॉपर वीडियो में बताने वाला हूं। तो कि जो spam call protection होता है वो क्या होता है पहले एक बार ये जान लेते हैं। तो जो spam call protection होता है इसमें क्या होता है, अगर आपके फ़ोन पे कोई भी स्पैम कॉल आएगा, यानी कोई भी कंपनी कॉल करती है, जो अदर अदर कई सारी कंपनी होती है स्पैम कॉल करती रहती है, तो उससे गाइस क्या होता है आपको फ़ोन पहले ही बता देगा स्पैम कॉल आया हुआ है। तो हम कैसे इस Feature को ईजिली ऑन कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, वही सारी चीज़ें वीडियो में जानने को मिलेगा। तो इस वीडियो को चलिए शुरू कर लेते हैं। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, वीडियो देख रहे हैं पहली बार, तो यहाँ से वीडियो को लाइक करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को भी शुरू कर लेते हैं। सो गाइस सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्या करना है, डायलर को ओपन करना है, डायलर पर आ जाना है। तो जैसे आप डायलर पर आ जाते हैं तो डायलर पर आते ही आपके सामने और भी देख सकते हैं, आपके सामने कई सारे ऑप्शंस, कई सारे यहाँ पे जो आपके जो कॉन्टैक्ट है वो तो शो हो जाएंगे। तो गाइस यहीं से आपको थ्री डॉट्स देखने को मिलता है ऊपर की साइड में। ऊपर की साइड में थ्री डॉट्स दिख रहे हैं, थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद तीन ऑप्शन दिखेंगे। तीन ऑप्शन में से जो बीच वाला ऑप्शन है सेटिंग्स वाला, सिंपली सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करते गए आपके सामने कई सारे ऑप्शंस आपको ईजिली देखने को मिल जाते हैं, कई सारे ऑप्शंस शो हो जाते हैं गाइज। तो यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सबसे ऊपर जो पहला ऑप्शन है वही मिल जाएगा, caller I D and spam. Simply इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो ये दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, तो सिंपली आपको इस दोनों ऑप्शन को इनेबल कर लेना है जैसे मैंने कर रखा है। तो अगर आप इसको इनेबल करते हो तो क्या होता है, जैसे कि पीछे यहाँ पे लिखा हुआ है see caller I D and spam I D, यानी कि अगर आप इसको ऑन करते हो तो आप जो Caller ID है और स्पैम आईडी है वो आप इजीली देख सकते हो। उसके बाद गाइस फिल्टर स्पैम कॉल्स, अगर आप इसको ऑन करते हो तो जो स्पैम कॉल होता है आपको ये अलग ही आइडेंटिफाई कर देता है, आपको अलग ही बता देता है। तो आप गाइस अगर आप इन दोनों फीचर्स को यूज़ करते हो तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है गाइस आपके लिए। तो आप इजीली अपने फ़ोन में spam caller I D, spam I D and protection on कर सकते हो। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी हो। सो गाइस वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय गाइस।